बुध्वार को शहर में हुए भृण मामले में एक खुला सा सामने आया लकडगंश पुलीस इस मामले में तीन लोगों को पुष्टाश के लिए हिरासत में लिया था पुष्टाश में पता चला है कि ये भृण परिसर के एक अस्पताल के होने की जानकारी सामने आई है नाकपुर शहर के लिए बुध्वार का दिन शर्मसार करने वाला दिन था क्वेटा कॉलनी में कच्रे में छे भृण मिले थे क्वेटा कॉलनी में मनपा का देवडिया अस्पताल था वर्तमान में भबंध है अस्पताल की जमीन खाली है इस जमीन से सटी दिवार के पास बु पुलिस को पहले से ही आसपास के अस्पतालों पर तीं स्कूल के चात्र को सिखाने के लिञीं रखती थी मगर 2016 में यशुदा पुरोहित की मौत हो गई इसके बाद अस्पताल विपेंद्र शाहु नामक व्यक्ति समभालता था कुछ दिन से अस्पताल का काम चल रहा था इसलिए विपेंद्र ने अस्पताल का कबार कबारी वाले को बेज दिया इसके साथ ही भृण भी चले गए कबारी वाले ने ये भृण कश्रे के धेर में रख दिये पुलीस ने वद्वार की रात को ही जाजकर विपेंद्र शाहु कबारी वाला और भिकारी को पुष्टाश के लिए ले गए पुष्टाश में इन बातों का खुलासा हुआ है पुलीस आगे की जाज कर रही है कैमरा परसन अखिलेश भारत वाज के साथ परसेती नुसरते सी लोगरी करन्याता है यान अंतर पोलीस तापसा मधे उड़ा असत समझ लगी तो जो कचरा होता बायोमेडिकल वेस्ट हाँ पुरोहित नर्सिंग होम इतुम तित के टेकरास नाला बिपेंद्र साहु यान माविकल लगरे न विचार था तो शास्तो कबाडिवालेला दिलेला होता अन इतो कचरा तेना तित कचरेचा अधिगारे दोलानूं खेव लेला होता पुरोहित नर्सिंग होम चे ओनर एशो दा पुरोहित आहितास समझते अन तिया दोनहदार सोडा मादे एक स्पाइड लगेलेला होता तेचा अबदर तिया तित गायनायक मनूं प्रैक्टिस करतोता अनी इकाठीकानी शिक्वते होता तितले विद्धार अबिशेक पांसी, BCN News, नाकपुर